कैना कौन होती है कैना 36 गर राज्य के अंदर कन्याओं को संभोधित करने के लिए कैना शब्द का प्रयोग किया जाता है 36 गर की एक विशेश जन जाती है देवार जो 36 गर की लोग गाथाओं में एक खुबसूरत से कन्या करवर्ण करती है जिसका नाम है दस्मत कैना मैं 36 गर हूँ इस दस्मत कैना से संभंधित गाथाओं को जानने के कुछ पीछे की घटनाओं को जानना आवश्यक है बहुत से इतिहास कारों ने यहां अलग अलग प्रकार के वर्णन की है धानोला श्रिवास्तों की अश्चराज अंभोज में इसका एक अलग वर्णन देखने को मिलता है तो जानते हैं दस्मत कैना इस गाथा का संबंध उडार बांध से भी माना जाता है इस तलाब के बढ़ने के विशय में एक कहवत प्रसिद्ध है कि दुर्ग के राजा महान देओ यहां के उडिया जाती की राने अस्मत कुछ किताबों के अनुसर दस्मत औरगीन के रुप में इतने मंत्र मुग्द हो गए थे कि हत्यार के जोर पर उस रानी को प्राप्त करना चाहते थे इस साध्यवी रानी ने अपने सधित्वी रक्षा का कोई उपाई नहीं देखा और एक ही रात में एक लाख उडिया लोगों के द्वारा इस तलाप को खुदवाया और सब इस्त्री पूरुष के समित उसी भी दूपकर उन्होंने आत्मदा कर लिया इस प्रकार अपने सधित्वी के रक्षा कर उड़िया जाती का मुखज्वल कर गी परन्तु देवान जाते के द्वारा गायचाने वले दस्मत कहना की गाथाओं में कुछ अलग है उल्लेक सुनने को मिलता है उनके अनुसार दस्मत कहना एकांगी प्रेम की एक गाथा है दस्मत जो जीवन में अनेक मोर, अनेक उतार चड़ाओं, प्रलोभन, भय के बावजूद भी अपने सिधानतों पर अड़ी रही, कश्टों को सहा, पर किसी के सामने ना तो जूकी ना ही शर्नागत भी इस गाथा का पूरा वर्णन चलिए अब हम यहाँ पर सुनती है लोग गाथा के अनुसार ओडिया के भोज नगर के राजा की सात बेटियां थी, और सातों बेटियां बहुत ही सुन्दर थी सातों बेटियों में से दश्मत कहना सबसे छोटी, सबसे सुन्दर और चंचल कन्या थी सब जगह उसके रोप और उसके भुद्धी मत्ता की चर्चा थी एक दिन राजा भोज ने अपने सातों बेटियों को अपने पास बुलाया और उनसे एक सवाल पोज़ा सवाल ये कि वे किसका खाती है छे बेटियों ने उत्तर दिया कि वे राजा के भाग्या का खाती है और राजा से सब पाती है राजा उनका अन्न दाता है परन्तु जब यही सवाल सातवी बेटि दश्मत कहना से पुछा गया तो दश्मत कैना ने उत्तर दिया कि मैं अपने कर्म का खाती हूँ और अपने भाग्य का पाती हूँ इस उत्तर से राजा का स्वावी मान ठोकर खाता है और स्वाभावी राज से दम उभर आता है राजा अपने मंत्री से उस छोटी कन्या के लिए एक ऐसे वर की तलाश करने को कहता है जो एक्दम करीब हो यदि वह दीन में श्रम करे तो ही उसे रोटी मिले यदि काम ना करे भूखा रहना पड़े तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता राजा की आग्या के अनुसार भुजंग रूप रंगी हीन उडिया मजदूर बिहया को खोजा गया बिहया अपने भाई के साथ जंगल में पथर तोड़कर पथरा पिला जुगन निगालते थे जिसे उसकी मा साहुकार को बेचती थी जिनसे उन्हें पेट भरने लाइक अनाज मिल जाता था बिहया से दस्मत कैना का विवाह कर दिया गया और वह दस्मत कैना अपने पती और अपने सास के साथ रहने लगी दस्मत अपने पती के साथ पत्थर तोड़ने का कारे करने लगी जिसे उसने अपना भागे समझ कर स्विकार किया पत्थर से निकलने वाला पत्थरा पिला याने कि छोटा टुकडा इसके दश्मत कहना परक लेती थी कि वे हीरे हैं या पत्थर हैं जिसे साहो कर अत्यनती कम कीमत देता था और खुट उसे लाकों में बेशता था तब उससे लड़ जगड कर हीरे का उचित प्रतिफल दश्मत पोड़नीन के नाम से उसकी पहचार जगय जगा होने लगती है दश्मत के भागे में मेहनत से खाना ही लिखा होता है इसलिवा अपने पती और ओडिया मर्दूर के साथ साथ शेत्र भर में घुम घुम कर बान तालाब बावली खोदने का काम करने लगती है एक और पोजन के लाले पड़ गए उडिया समाज अपनी मुखिया दश्मत पर ही नीरभर था इधर दूर्ग के राजा महान देव को तलाब खुदवाना था और उडिया इस कारे में बहुत माहे थी बड़ी संख्या मेवे दूर्ग शित्र में आये तलाब बान बनाने का काम शु पारने की बहानी जाने की काम के लिए 120 इस्त्री और 120 पुरुशा के साथ में काम मांगने जाती है राजकुल में उत्पन्न दश्मत अपने पारंपरी 36 भड़्य श्रिंगार में जब राजा महान दियों के सामने प्रस्तूत होती है तब राजा उसके सौंदेरे पर मोहित ह महल में फुदकने माली गौरैया को चतावनी देती है कि इस पर आशक्त मत होना पर राजा दश्मत को स्वर्ण का आसन देता है और उसका परिचे पुष्टा है दश्मत बतलाती है कि भोज नगर उसका मायका है और उडार बान उसका ससुराद वह बाविक होदने का काम करती है और इस तरह भी रिष्टे में उसके चाचा होती है दश्मत के रूप यौवन पर मुहित राजा अपनी गरीप मजदूर पती को छोड़ कर उसे पटरानी बनेने का प्रस्ताव लिप रहे है उसे से बिनाय करने लगता है दश्मत विच्रित हुए बिना राजा के अनुरोद को ठुकरा देती है और उरार बान के कारे में लग ज राजा महांदेव दश्मत के प्रेम में उडार बांद आ जाता है और बांद के किनारे तंबू तानकर बैठ जाता है और दश्मत के रूप यौवन के आँखों से रस लेने लगता है और एक मधोर वर्णन उसकी समक्ष प्रस्तुत करता है जब वह उसे उसके चाचा होने क रिष्टे का एहसास दिलाती है परन्तों फिर विवा बांता नहीं है इसके बावजूद राजा महांदेव काम कर रही दस्मत को कंकड मार कर उसका ध्यान अपनी और आतरशित करने की कोशिस करता है एक कपथर की बार में दूसरा धेला मारता है दस्मत सहन नहीं करती और ग बाद भी वह दस्मत की प्रेम में इतना आशक्त हो जाता है कि उसके समक्ष विवा का प्रस्ताव रखता है इसकी हरकत से परिशान दस्मत शर्त रखती है कि यदि तुम भी हमारी तरह मेनत पर काम करोगे तब सोचेंगी प्रेम में आशक्त राजा सीर में जहुआ लिये ल देखो रहे तुम्हारे जीजा कैसे मिट्टी हो रही है हसी ठीचवली की बावजुद भीवा राजा कार्य नहीं कर पाता वह दश्मत से कोई दूसरा निम्न इस तरी कारे कराने के लिए कहने लगता है और श्रम वनकारे करने से मना कर देता है यहां से घटनक्रम आगे क्य पर मजा लेते हुए निम्न इस तरह का जीवन यहापन करने वाले पोडिया लोग कहते हैं यदि हमारी जाती की इस्त्री को पाना है तो हमारे तरह मास खाना होगा और दारू की नहीं राजा प्रामन है फिर भी दश्मत को पाने के लिए उनकी सारी शर्तों को मानने को तैय हो जाता है ओडिया डेरे में और राजा को गर्मा गरम मास खाने के साथ शराब पान करने के लिए कहा जाता है जब राजा नशे में चूर हो जाता है तो बावरों सी हरकत करती हुए नाचने लगता है और ठककर बेहोश हो जाता है उसके बेहोशी का पाइदा उठाकर ओड प्रजा का शरीर घसिटते हुए खार खार जंगल पटकने लगता है। राजा के बेटे मदद के लिए महल से निकलते हैं परन्तों उनकी राणिया अपने बेटों को रोक देती हैं। जिस पिता में एक विवाहित श्रमिक इस्त्री के कारण तुम्हारी मा का त्याग किया ऐसे पिता की सहायता मत करो। वेटे वही रुख जाते हैं। राजा के इस दुख को सुनकर ओडिया मजा लेने लगते हैं। परन्तों राजा का एक मुण लगा नाई यह सब देखने ही पाता और उस तरह से गदही की फूझ को काटकर राजा को बचा लेता है। राजा जब अपने महल आता है कोध से पागल होकर कुछ दिन अपनी चतुरंगीनी सेना को लेकर उडार बानके और पुझ कर जाता है। चुन चुन कर गोडियां को मारने लगते। 9,00,00 गोडिया और राजा सैनी के बिच्यूट होता है और सभी गोडिया मारे जाते हैं। इसी में दस्मत का पती बिहया भी राजा की द्वारा गोली चलवाने पर मारा जाता है। उसके अंतिम संसकार के समय जब चीता पर लेटे बिहया को 5 लकडी देने की बहाने दस्मत चीता के पास आती है तो चीता में खुद भी होत जाती है और जलने लगती है। कोई कहता है कि उसने बान में खुद कर अपनी जान दी थी। जब राजा महान दे उसे बचाने आता है तो बचाते बचाते वह भी पत्था पठोकर खाकर गिर जाता है और उसे चीता में चले ले लगता है। अर्थात पती उसकी उपर दस्मत कहना उसकी उपर राजा तीन लाशे एक साथ चलने लगती है। इस लोक गाथा की स्थानेता के आधा पर एक बात और सुनने को मिलती है कि इस गाथा में हीरे का उलेक मिलता है जो चत्तिस गड़ के देव लोक का वर्णन करता है। दस्मत कहना की समाधी उड़ारवान के पास है। इससे अनुमान लगाया जा सकता है। यह दस्मत कहना का अंतिम जीवनकाल इसी ख्षेत्र अर्थात दूर्विक शेत्र से संबन्ध हिता। और आज भी चत्तिस गड़ी लोक जीवन की इस गाथा के मेरता को रिखांगी करते। इस तरह सुनाई जाने वाली गाथाओं का उद्देश शी केवल मनुरंजन मातर नहीं होता। बल्कि उन गाथाओं के पीछे हमें किसी ने किसी प्रकार के अनुभरव और सिक्षा की प्राप्ती होती है। 36 गड़ अंचल जहां गाथाओं की प्रचूरता है जिसमें ना केवल अपने एक शित्र विशेश की बल्कि बाहरेक शित्र की गाथाओं के सुनने को मिलती है। बल्कि कुछ धार में पौराणिंगा थाओं है, कुछ वीरता से संबधित का थाओं है। मैं 36 गड़ हूं इस श्रिंखला में एक नई गाथा के साथ में मैं पुना आप सभी के समख्ष उपस्तीत हो जाओंगी। तब तक के लिए मेरे समी बच्चों को धेर सारी शुक्काम नए, धेर सारा प्यार, हमेशा की तरह थेंक यू, लव यू, गड़ ब्रेस यू टू, आल मैं बच्चां।